जहां विकी कॉशल की उमर 36 साल है वही कैटरीना कैफ की 41 साल की है यानि आक्टरस अपने पती से उमर में 5 साल बड़ी है उमरे के साथ साथ नेट वर्थ के मामले में भी कैटरीना विकी से काफी आगे है टाइमसनाओ की रिपोर्ट के मताविक जहां विकी कॉशल कुल 41 क्रोड रुपे की प्रॉपटी के मालिक है तो वही केट्रीना काप की नेट वर्थ 224 क्रोड रुपे है विकी कॉशल के पाद जुहू के राज महल में समुधर के सामने एक आलिशान फ्लाट है जिसमें वे केट्रीना से शादी के बाद शिफ्ट हुए थे इससे पहले विकी अंधेरी वे एक फ्लाट में अपने पैरेंट्स के साथ रहते थे इसके अलावा विकी के पास एक पेंट हाउस और कई और फ्लाट भी है अक्टर के पास कई कारे और बाइक भी उनके लक्ष्डियर कलेक्शन में मौझूद है जिसमें एक रेंच रोवर, आटोबाइग्राफी, LWB, एक मौसरीस बेंड्स, ZLI, एक BMW, 5GT और एक रॉयल एंफिल्ड कॉंटिनेंटल GT 650 जैसी गारियां शामिल है फिनाशल एक्सप्रस के रिपोर्ट माने तो फीस के मामले में भी विकी कॉशल केट्रीना से पीछे है विकी ने आपनी फिल्म सैम बहादुर के लिए 10 करोड रुपे वसूले थे, वहीं केट्रीना कैफ का शुमार भारत की हाइस पेट एक्ट्रसिस में होता है वे एक फिल्म के लिए 15 करोड रुपे से 21 करोड रुपे की फीस चार्च करती है इसी तरह के और जानकारी के लिए बने रहे इंस्टावीट के साथ हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही हमारा बेल आइक और प्रेस करें